हेलो गाज मिरा नाम है नमन और आप देख रहे हैं अड्रो वाइड और आज के अपने इस वीडिय में बात करने वाले हैं आईकू 7 के बारे में जी हाँ आईकू 7 यहाँ पे आ चुका है मेरे पास और आज हम इसी वारे में थो तो यह बात्यचीत करेंगे अब यह IQ जो ब्रैंड है यह Vivo का सब ब्रैंड है शायद आपको पता होगा जैसे कि Xiaomi का सब ब्रैंड है Poco और OPPO का सब ब्रैंड है Realme वैसे ही Vivo का सब ब्रैंड है IQ तो इन्होंने दूसरा Smartphone India में लांच किया है जहां तक मुझे पता है IQ 7 लेकिन इसका नाम रखा है प्रड़क्ट अच्छा होना चाहिए नाम से ज्यादा फरक नहीं पड़ता बाकि इस वाली वीडियो में हम जानते हैं इसी फोन के बारे में और आपके काफी सारे सवाल भी आपको इस वाली वीडियो में मिल जाएंगे बाकि मुझे पता है आप में से काफी सारे लोगों ने लाइक कर दिया है लेकिन अगर आपने अभी भी लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए आपके एक लाइक से मिलती है तगड़ी मोटिवेशन और चाहें तो दिया गया है और साथ में टाइप सी केवल में जाती है एक चीज आपको बता दूँ इस फोन में आपको 355 हैटफोन जैक नहीं मिलता बट उसका कनेक्टर भी नहीं दिया गया है और एक चीज और क्ले कर दूँ कि बैक जो है वो ग्लास का है मैट फिनिश के साथ आता है और जो साइड है वो प्लास्टिक है मतलब फ्रेम इसका प्लास्टिक का है अब अगर प्राइजिंग की बात कर लेते हैं तो दो वेरेंट में वाला स्मार्टफोन आता है प्राइजिंग आप देख सकते हैं यहां पर लेकिन जो बेस वेरेंट है 8GB 128GB यह आपको डिसकांट 300Hz touch sampling rate है HDR10 plus certified है इसके display और जो पीक ब्राइटनेस है 1300 निट्स है और जनली यूज किया है तो ब्राइटनेस बहुत कमाल की है इस वाले स्मार्टफोन की और साथ इसमें intelligent डिस्प्लेश चिप अलग से लगाईगी है यह MEMC technology को यूज करती है और artificially गेम्स के अंदर और ज्या स्मार्टफोन में गेम्स के अंदर frame interpolation को यूज किया है जहां पर फ्रेम्स के बीच में और फ्रेम्स एड़ करते हैं थोड़ा सा और smooth experience देने के लिए आपको लेकिन इसे थोड़ा सा टेस्ट करना पड़ेगा उसके बाद ही मैं आपको बता पाऊंगा बाकी इन डिस्प्ल 9R टेस्ट किया था Vivo X60 टेस्ट किया था और आने वाले टाइम में 11X भी टेस्ट कर लूँगा और इसे भी टेस्ट कर लिया है तो performance में गेमिंग में ये वाला चिपसेट ओवराल काफी कमाल का है मतब जिस बजट में आपको जो performance मिल रही है वो एकदम best है मेरे इसाब से त क्योंकि iqoo का फोन है तो इसमें gaming से लेटेट काफी सारे features एड किये गये है जैसे कि 4D vibration इसमें एड किया गया है जो कि मतलब इसे गन वन चलती है तो काफी बढ़िया फील होता है वाइबरेट करता है हाना कि मैंने नोटिस किया कि कभी-कभी गन ना चलने के केस में भी ये वाइबरेट कर जाता है तो मुझे थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि किस किस केस में ये वाइबरेट करता है और कुछ गेम्स में MEMC टेकलोजी इनकी वर्क करती है जो कि extra frames एड करती है और smooth experience देने के लिए जैसे कि call of duty mobile मैंने ट्राई किया था इसमें 90 fps और 120 fps का option ये दिख तो बेसिकली ये frame interpolation technology को use करते हैं MEMC technology को use करते हैं और frames add कर देते हैं थोड़ा सा smooth experience आपको मिल जाता है लेकिन इसे practically मुझे तोड़ा सा odd test करना पड़ेगा तब ही मैं आपको बता पाऊंगा कि practically मतलब इसका कोई फायदा है भी या नहीं है बाकि game के अंदर display enhancement वाला feature दिया RAM मिल जाती है और यहां पे extended RAM वाला feature भी दिया गया है जहां पे आपकी internal storage को as a RAM use किया जा सकता है up to 3GB तो जैसे 8GB variant है तो यह 11GB मतलब technically RAM इसकी है बाकि इतना मैं कह सकता हूं कि RAM management इस वाले smartphone का मुझे काफी कमाल का लगा वी वो X60 भी हमने यूज किया था उसके अंदर भी वाला feature दिया गया था अब बात करते है camera के तो यहां पे आपको triple rear camera दिया गया है primary 48 MP का camera sensor मिल जाता है जो कि यह Sony का IMX 598 अब इसमें OIS भी मिल जाता है optical image stabilization साथ में 13 MP का ultra wide sensor मिल जाता है जो कि as a macro camera भी काम करता है और macro image इस आते तो IQ वाले इसे हडा सकते थे लेकिन मतलब दे दिया है बाकि 16 MP का selfie camera मिल जाता है camera UI typical Vivo जैसा ही है क्योंकि फंटा चोई सी आपको इसमें भी मिलता है तो feature reach है काफी सारे features है इन्हें हम आगे आने वाले videos में explore करेंगे तो चैनल को subscribe कर लीजिए बाकि initially कुछ image मैंने capture कर change के हिसाब से मुझे camera अभी तक सही लगा है ultrawide sensor भी मुझे अभी तक सही लगा और ultrawide ने जादा natural colors को produce किया है जितना मैंने अभी तक test किया है बाकि front camera indoors में काफी कमाल perform कर रहा है मतलब काफी अची details रहती है और skin tones भी काफी बढ़िया रहती है outdoor में भी अच्छा perform कर रहा ह दिखता है कि यहां भी background blur हो रहा है लेकिन image प्रोसेस हो के आती है तो वहां पर background blur apply नहीं होता तो यह एक बग है जो कि इस phone में भी है आकि videos आप टू 4K 60fps शूट कर सकते हैं 1080p 60fps में भी shoot कर सकते हैं लेकिन 4K 60fps में OIS काम नहीं करता EASB काम नहीं करता बाकी camera की full testing आगे हुआ हुआ तो च्याओं को subscribe करके रख लीजिए और वीडियो का अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए एक चीज और अच्छी लगी स्मार्फोन में कि यहां पर dual speaker आपको मिल जाते हैं और loudness और sound quality मुझे काफी balance काफी बढ़िया लगी ले लेकिन कम bands पर है लेकिन जो सबसे common band है band 40 या फिर कहें 200 उस band पर भी 4G plus का support इस वाले smartphone मुझे देखने को नहीं मिला है तो यह मेरे लिए surprising था कि इसमें 4G plus का support किन bands पर दिया गया है exactly वो शायद IQ ही clear कर सकता है या फिर update के through वो और bands को अगर enable कर देते हैं तो काफी अच्छ यहां पर आप auto call record कर सकते हैं मतलब सामने वाली party को पता नहीं चलेगा और call recording कर सकते हैं आप चुप कैसे बैटरी 4400 ms की है और 66 watt की charging को support करता है और phone काफी जादा तेजी से charge होता है और साथ ही battery backup मैंने अभी तक इतना test किया है मुझे काफी सही लगा है इसका बाकी आने व आपको Funtouch OS 11.1 मिल जाता है Android 11 पर चलता है वाला smartphone और Funtouch OS पहले से काफी ज़्यादा improve हो चुका है इसके बारे मैं अलड़ी बात कर चुका हूं Vivo V20 Pro यूज किया था उसमें भी काफी ज़्यादा improve कर दिया था पहले के मुकाबले और Vivo X60 यूज किया था उसमें भी काफी आपको Funtouch OS से और All UI के मामले मुझे काफी पसंदा है कि मतलब stock Android की तरह यह लगता है मतलब UI जो है यूजर इंटरफेस है जो बटन है जो टॉगल्स है क्विक टॉगल मेन्यू है सेटिंग्स मेन्यू है जो आइकन्स है वो सबब थोड़ा सा बेटर है मतलब पहले के मुका आप हाट गेम्स वाला फीचर भी मिल जाता है और साथी ब्राउजर के अंदर इनकी जो फीड है वो थोड़ा बलगरसी है उतनी अच्छी नहीं लगती तो कुछ चीज़ें अगर फंटेच OS में और इंप्रूव हो जाए तो मैं कह सकता हूं कि यह OS काफी ज्यादा इंप्र का मुझे काफी बढ़ी अलगा डिजाइन बिल के बाद कर लेते हैं जैसे मैंने आपको पहले बताया कि यहां पे ग्लास मिल जाता है मैट फिनिश के साथ आता है हाला कि फिंगर प्रिंट्स थोड़ा बहुत चिपकते हैं इसके अंदर और जो यह कैमरे के नीचे वाला पा हैं क्वाल कॉम स्माट डगन 870 चिपसेट की तो जब यह लॉंच किया गया था तो काफी दारे क्रियेटर्स ने और मैंने भी बोला था कि यह वाला चिपसेट जो है 865 का ग्रेड़ेड वर्जन है री ब्रैंड वर्जन है लेकिन आज के टाइम पे जब मैंने कई स्मार्ट के हिसाब से हम मतलब इसमें कोई कमी नहीं निकाल सकते चिपसेट काफी कमाल का है साथ में 5G का सपोर्ट भी मिल जाता है क्योंकि स्नैपडगन 870 चिपसेट के साथ आज के टाइम पे अंडर 30,000 आपको कुछ स्मार्ट फोन देखने को मिल जाते हैं साथ ही आपको बेटर कै मतलब जादा महंगे थे और उससे स्लाइटली बेटर चिपसेट आपको आज के टाइम पे काफी कम प्राइज में देखने को मिल रहा है और इस साल 870 वाले और भी स्मार्ट फोन आपको देखने को मिल सकते हैं और भी ब्रैंट के द्वारा और एक चीप में से काफी सही रहे हैं क्योंकि आज से 2-3 साल पहले आपको इसी बजट में 30,000-40,000 रुपए में स्नैपड़गन 845,000-855 देखने को मिलता था लेकिन अभी आज के टाइम पे बाकी चीज़े भी इंप्रूव हुई है और चिपसेट भी इंप्रूव हुआ है जबकि उस टाइम पे टैक् यह मेरा ओपिनियन है आपका क्या ओपिनियन है आप मैं से कॉमेंट करके बता सकते हूं डेफिनेटली जो ट्रीपल एड चिप्सेट हो एक्शुल में एक ट्रीप स्प्सेट है लेकिन और ये वैल्यू के साफ़से का है यही कहना चाहता हूं में बागि दोस्तों यह वाला सवाल का जवाब जरूर देजिए किस स्मार्ट फून के साथ आप इसका चाहते हैं काफी सारे स्मार्ट फून मेरे पास इसके टक कर वाले तो आप बता सकते हैं लड़ाएंगे सब को बागी दुस्तों आज कोड़ में फिलाल इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता है आपको क्या करना है थैंक्स वीडियो में